इस समय की बड़ी खबर सुहना से आ रही है जहाँ पर दो मस्दूर एटाई टावर के लिए खोदे गए कड़े में मिट्टी की चटान तूटने से उसके अंदर दब जिसकी सूचना इस्थानी लोगों द्वारा पुलिस वा फाइब्रगेट को दी गए सूचना पाकर मौके पर पहुची फाइब्रगेट वा पुलिस करमचारियों तीन घंटे की कड़ी मशक्कत की बाद दोनों मशीन से मिट्टी हटवा कर बाहा निकाला जिनको बेखोशी की हालत में सोहना की नागरिक हस्पताल में दाखिल कर आया गया लेकिन फिलहाल दोनों मजदूरों की हालत खत्रे से बाहर है मिट्टी में तब मजदूरों की मानी तो वहाँ एयर टेल कंपनी में मजदूरी का क कर रहे थी तब ही अचानक मिट्टी की चट्टान टूट कर उनके उपर गिर गई और दोनों मजदूर मिट्टी के नीचे दब गए जिनके सूचना ग्रामेडों द्वारा पुलिस वफावे भाग को दी गए जिनोंने मौके पर पहुचकर कड़ी मशक्कत के बाद दोनों मज थे रक कैसे फिर उनको लिखा लगया उन्हें जैसे देख गाव्वालों में एंभी उसका उप्र देखा तो मैंने नमघ्यमर पर कोल झया उदर जएसीपई ओले को लिगए और सभी महाँ पर समय प़ागिया और पुलिस वालों ए और फायरविज़ेट वालों ने अपने स बटो पूरे दब गए थे या फूरे अब है अभी ठीक है और अब होस्पिटल में हैं दो टो कितनी देर बाद निकले तीन गंटे बाद तो पूरे दब गए थे या अभी ठीक है आप आप तीक है कहा के रहने वाले हैं? RAMP तो ठेक दार कौन हैं आपक किसके काम करते हूं? किया काम करते हो? मैं हाज कैसे हुआ था अधसा अब बालफ निकाला है थे शोड़ी निचे से निगाई लीठी in बीड़ी एफ हमने तिन अबर सिरा आज था थे शुआ है अच्छा कितने लोग दबे थे दोनों अभी कैसी तब ही थे तुमारी किस ने निकाला आपको बाई मुझे तो घौँ बालो ने निकाला रहा है अगर हो ना हो देगा आपको देश वा प्रदेश की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हर्याना वर्दान चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें वा शेयर करें